हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। बच्चों आज अपन देख रहे हैं डीपी थ्री का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। बच्चों L one L two are two lines whose vector equations are R is equal to. बच्चों बहुत ध्यान से देखें तो पहली लाइन ओरिजिन से पास कर रही है क्योंकि लैम्डा से पीछे कोई वेक्टर नहीं दे रखा है, पोजीशन वेक्टर, तो लैम्डा इंटू समथिंग और म्यू इंटू समथिंग, तो दूसरी लाइन भी ओरिजिन से पास कर रही है, दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ओरिजिन ही है। लैम्डा म्यू स्केलर दे रखे हैं एज यूजुअल, ठीक है, तो मल्टीप्लाइड बाय जो भी चीज़ है वो उसका लाइन का डायरेक्शन है। बच्चों alpha is the acute angle between L one and L two, ठीक, the angle alpha is independent of theta, then the value of alpha is equal to. बच्चों दे रखा है अपने को alpha angle between L one L two है, तो एंगल एल वन एल टू के बीच का एंगल मतलब इन्हीं दोनों लाइंस के बीच का एंगल है। तो बच्चों डॉट प्रोडक्ट से निकाल लेते हैं, तो एक एंगल बिटवीन है, तो कॉस अल्फा, बच्चों कॉस अल्फा डॉट प्रोडक्ट लिया, कितना आ जाएगा A multiplied by cos theta plus root three, दिख रहा है क्या बच्चों, this into B है ना, तो B multiplied by root two sine theta, ठीक है, plus C into cos theta minus root three, ठीक है, होल डिवाइडेड बाय बच्चों इसका मॉड कितना आएगा under root of A square B square C square, और बच्चों इसका मॉड है ना cos theta plus root three का square cos theta minus root three का स्क्वायर, और बच्चों कितना आ जाएगा two cos square, two cos square theta, और ये आ जाएगा बच्चों इसका स्क्वायर कितना आ जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा। अच्छा बच्चों इसने बोला है कि क्या कि जो एंगल अल्फा है ना वो इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा है। बच्चों इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा ये भी है, इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा ये भी है, केवल न्यूमरेटर पार्ट में थीटा दिख रहा है, केवल मैं न्यूमरेटर पार्ट लिख रहा हूँ। तो बच्चों कॉस थीटा का कोफिशिएंट कितना आ रहा है, कॉस थीटा का कोफिशिएंट आ रहा है ए प्लस सी, ठीक है, बात बाकी जाए भाड़ में है ना, और बाकी कितना है B root two sine theta. बच्चों बाकी सब यानी कि आपका A root three C root three इससे कोई लेना देना नहीं है क्योंकि ये थीटा पर डिपेंडेंट नहीं है। तो बच्चों केवल ये वाला पार्ट आ रहा है cos theta into A plus C B root two sine theta. बच्चों इसको अपन फंक्शन ऑफ थीटा मान लेते हैं, और इसने बोला है कि ये चीज़ आपकी कांस्टेंट है। बच्चों अगर कोई फंक्शन जो है कांस्टेंट है, इसके दो तरीके होते हैं अप्रोच करने के, या तो इंडिविजुअल जो अलग अलग कंपोनेंट आ रहे हैं वेक्टर्स सॉरी फंक्शंस, तो उनके कोफिशिएंट क्या कर दो जीरो, एक तरीका है ना, अलग अलग टाइप के फंक्शन है उनके सबके कोफिशिएंट जीरो कर दो। दूसरा अगर ये इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा है तो derivative with respect to theta हमेशा जीरो आएगा। तो आपने क्या किया, ये minus sine theta multiplied by A plus C और बच्चों B root two into cos theta. अगर कोई चीज़ थीटा के इंडिपेंडेंट है यानी कि थीटा के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है, हमेशा होता है। तो मान लो ये चीज़ हमेशा जीरो है फॉर ऑल थीटा, कोई भी थीटा ले आओ उसके लिए जीरो आएगा। तो मैं कहता हूँ कोई थीटा की दो तीन वैल्यू रख के देख लेते हैं। तो थीटा बच्चों इसमें जीरो रख दिया, अगर इसमें बच्चों थीटा जीरो रख दिया तो इससे हमें क्या मिल जाएगा बी जीरो, दिख रहा है थीटा जीरो के लिए zero, B root two is zero यानी कि बी जीरो। बच्चों थीटा नाइन्टी रख दिया यहाँ पर, ठीक है, तो थीटा नाइन्टी रख दिया तो कितना हो जाएगा बच्चों, ये तो जीरो आ जाएगा, minus one into A plus C zero, तो ए प्लस सी कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा।
ठीक है। तो बच्चों इसका मतलब क्या है, ये चीज़ ए प्लस सी जीरो है और बी भी जीरो है, ये अपने को कंडीशन मिला। वो डायरेक्ट भी देख सकते थे यहीं पर आप कि अगर इंडिविजुअल अलग अलग टाइप के फंक्शन हैं उनके कोफिशिएंट जीरो कर दो, तो ए प्लस सी जीरो और बी जीरो कर सकते थे। खैर अब आते हैं बच्चों, इसने क्या पूछा है कि अल्फा एक्यूट एंगल है, बताओ अल्फा क्या होगा। तो अपना अब बच्चों ए प्लस सी जीरो है बच्चों, ये कितना आ रहा है आपका, ये आ रहा है दो टू रूट टू, और बच्चों ये वाला पार्ट जीरो आ गया तो रूट थ्री सी, ऊपर लिखा है root three A, root three A minus root three C, बाकी पार्ट सब जीरो हो गया बच्चों। A square B square C square, बच्चों बी तो जीरो है, इसको तो हटा दो, ए स्क्वायर ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू ए स्क्वायर हो जाएगा। और बच्चों यहाँ पर कितना आ रहा है, रूट एट आ रहा है, ठीक है। अच्छा बच्चों ऊपर कितना आ जाएगा, टू रूट थ्री ए आ जाएगा, क्योंकि सी कितना है माइनस ए है ना, ए प्लस सी जीरो है तो सी माइनस ए, तो कितना आएगा root three into two A divided by, बच्चों यहाँ पर आ जाएगा मॉड ए, ठीक है, मॉड ए और फोर, फोर मॉड ए, ठीक है ना। तो बच्चों ये आ जाएगा आपका, हम्म, रूट थ्री बाई टू का प्लस माइनस आ सकता है डिपेंडिंग कि ए पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। बच्चों रूट थ्री बाई टू अगर कॉस थीटा आ रहा है इसका मतलब थर्टी डिग्री आ जाएगा, थर्टी। और बच्चों उसने हमारी हेल्प करी है, कितना अच्छा एग्जामिनर, कितना समझदारी से क्वेश्चन बनाया है, उसने हमें वन फिफ्टी यानी कि सप्लीमेंट्री एंगल दिया ही नहीं है ना। तो आंसर इज ए ऑप्शन।